BigBashLeague2022-23 जो Final Match है ना, आप सबको पता चल गया होगा, Perth Scorchers vs Brisbane Heat के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे Perth Scorchers की बात करें, यहाँ तक जो पहुंचे हैं ना, तो पहले तो लीग में जबरदस्त परफॉर्मेंस करते हैं, उसके बाद जो क्वालिफायर मैच होता है ना, वहां पे सिडनी सिक्सर्स को हराते हैं और पहुंच जाते हैं फाइनल में। और वहां पे इंतजार कर रहे होते हैं कौन आएगा, सिडनी थंडर आएगा, मेलबर्न रेनेगेड्स आएगा, या फिर Brisbane Heat आएगा, या फिर आएगा सिडनी सिक्सर्स। और आता कौन है, Brisbane Heat. और Brisbane Heat ऐसे नहीं आए यहाँ पे, लड़ के आए हैं, मेहनत करके आए, क्योंकि ये इन्होंने पहले ना एलिमिनेटर मैच में सिडनी थंडर को ठोका, उनको हराया, उनको भगाया। उसके बाद जो नॉकआउट मैच था उसमें मेलबर्न रेनेगेड्स को रेला, मेलबर्न रेनेगेड्स को इन्होंने हराया, भगाया। उसके बाद जो चैलेंजर्स मैच था ना, सिडनी सिक्सर्स को सिक्सर मार के चैलेंज दिया, उनको भी हरा दिया। तो मतलब बड़ी मुसीबतों के साथ बड़ी मेहनत करके यहाँ पे पहुंचे हैं। तो सोच रहे होंगे जब इतनी मेहनत करके यहाँ पे पहुंचे तो भाई साहब चैंपियन ही बन जाते हैं। लेकिन जो Perth Scorchers की टीम है वो तो भाई साहब यहाँ किसी और इरादे के साथ उतरी, क्योंकि पिछली बार चैंपियन बनी थी, तो सोच रही भैया इस बार भी चैंपियन बनते हैं। और कहते हैं कि चैंपियन तो चैंपियन ही रहेगा, हमेशा हर साल चैंपियन बनेगा, मतलब दो बार चैंपियन बैक टू बैक बन जाएगा। कौन, Perth Scorchers. तो Perth Scorchers तो चाहेगा ना चैंपियन ही बनते हैं। वैसे अगर हम बात करें जो इस सीजन इनके बीच में दो मैच खेला गया, BigBashLeague 2022-23 Perth Scorchers vs Brisbane Heat के बीच में, दोनों ही मैच में ना जो Perth Scorchers की टीम थी ना, Brisbane Heat को डिसुम डिसुम मतलब दोनों मैच हरा दिए। बोले कि भैया तुम तो अभी तक मेरे से मैच तो जीत ना पा रहे। वैसे अगर हम बात करें क्या मतलब इसी सीजन की जो कहानी है वो Perth Scorchers की है कि मतलब लगातार जो Perth Scorchers की टीम थी उसने Brisbane Heat को मैचेस हरा दिया, मतलब इसी साल ऐसा किया, या हमेशा मतलब जो पर्थ की टीम होती है ब्रिस्बेन के सामने भारी पड़ती है जब ये दोनों टीमें आमने सामने होती। थोड़ा सा इसको जान लेते हैं, मतलब हेड टू हेड रिकॉर्ड जान लेते हैं, तो आगे एनालिसिस करने में थोड़ा ज़्यादा आसानी होगी। तो चलो सबसे पहले हेड टू हेड रिकॉर्ड ही जानते हैं। तो इन दोनों के बीच में अभी तक 20 मैच खेला गया, जिसमें से Perth Scorchers ने 13 मैच जीता, Brisbane Heat ने जीते 7। अगर हम यहाँ पे देखें तो Perth Scorchers की जो टीम है ना, हमेशा भारी पड़ती है किसके, Brisbane Heat के ऊपर। फरवरी के महीने में इनके बीच में दो मैच खेला गया, दोनों टीमों ने एक एक मैच अपने नाम पे किया, यानी यहाँ पे जो मामला है वो तो बराबरी का। सैटरडे की बात करें तो इनके बीच में चार मैच खेला गया और दोनों टीमों ने दो दो मैच अपने नाम पे किया, तो भाई साहब यहाँ पे भी जो मामला है वो तो बिल्कुल बराबरी का। लेकिन लास्ट फाइव मुकाबले की बात करें ना, तो पांच के पांचों मैच Perth Scorchers ने Brisbane Heat को हरा दिया। ओ तेरी भाई साहब, मतलब लास्ट के पांच मुकाबलों में जो Perth Scorchers की टीम है ना, उन्होंने सिर्फ हराया नहीं है, बेइज्जत किया है। किसको, Brisbane Heat को। मतलब यार पांच में से पांचों जीत लिया, इनको एक भी मैच ना जीतने दिया। मतलब जब जब Brisbane Heat Perth Scorchers से आता है मैच खेलने लास्ट के पांच मुकाबलों में, मतलब ये कहते डर जाता है यार, अरे इनके सामने करे तो करे कैसे, जीते तो जीते कैसे, जब भी हम जाते हैं ये तो हमें हरा डालते हैं। तो Perth Scorchers कहता है भैया हम चैंपियन है तो चैंपियन की तरह ना खेलेंगे, हम तेरे को मैच ना हराएंगे। तो भाई लोग क्या Perth Scorchers फिर से वैसी परफॉर्मेंस दोहराएगा और ये जो मैच है Brisbane Heat को फिर से हराएगा और एक बार फिर से बन जाएगा चैंपियन, इतिहास के पन्नों में अपना नाम लिख देगा कि Perth Scorchers back to back Big Bash League का चैंपियन बना, या Brisbane Heat बोलेगा भाई साहब अभी तक हम एक भी बार चैंपियन ना बने तो इस बार चैंपियन बनने के लिए कुछ भी कर गुजर जाएंगे, इधर से उधर कर जाएंगे, लेकिन मैच हम ही जीतेंगे, हम ही बनेंगे चैंपियन। मतलब जो ट्रॉफी की लड़ाई होती है वो तो काफी ज्यादा कमाल की होती है। तो भाई लोग इस ट्रॉफी की लड़ाई में कौन सी टीम होगी जो मैच को करेगी अपने नाम और बनेगी चैंपियन? चलो ना अब एनालिसिस करते हैं और उसे जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्योंकि आपका भाई आपके लिए काफी ज्यादा मेहनत करता है। और आपको ये भी पता मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूं, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी, कोई भी ना आएगा। और करना क्या आपको, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो तो काफ़ी ज़्यादा फायदे में है। तो भाई साहब आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो और फायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और कैसे ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग जो Final Match है ना सैटरडे 4th February India time अनुसार 1:45 पीएम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। यह मुकाबला खेला जाएगा Perth Stadium पर्थ में। यहाँ के मैदान पे अभी तक टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के 29 मैच खेले गए, जिसमें से 15 मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड और 14 मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। मतलब यहाँ पे चेज और डिफेंड की जो कहानी है वो तो बिल्कुल बराबरी की है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 159 एक सौ उनसठ रन, टारगेट चेज की बात करें तो 155 155 के नीचे स्कोर बनेगा, तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 171 171 प्लस स्कोर बनेगा, तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 155 से 171 के बीच में स्कोर होगा, तो आप समझ जाना अभी जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, अब तो चेज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो मैच होता है ना वो थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ग्रोथ से न्यू बॉल से जो तेज गेंदबाज होते हैं ना सीम के साथ उनकी बॉल स्विंग करती है, तो शुरू में बल्लेबाजी करना मतलब 4 5 6 ओवर थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है तो जो बॉल होता है ना बैट पे आने लग जाता है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है बैटिंग कंडीशन है, फिर रन भी यहाँ पे बनने लग जाते हैं। और बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 63 मीटर से 81 मीटर की है, तो इसके चक्कर में ना जो एक्सपीरियंस गेंदबाज है ना उनके भी सामने रन बनाना इतना ज़्यादा आसान नहीं होता, उनको भी विकेट मिलता है, क्योंकि जब बड़ी बाउंड्री होती है तो उसको क्लियर करना मतलब चौके छक्के मारना इतना भी ज़्यादा आसान नहीं होता। इसलिए यहाँ पे जो मैच होते हैं ना आपको थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकते हैं। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको 41 से 46 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 150 से 165 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो जो Perth Scorchers की टीम है उसने 28 मैच खेले, जिसमें से 18 मैच जीता, बस 10 मैच हारी। यानी जो पर्थ की टीम है ना अपने घर में जल्दी से मैच वैच ना हारती। Brisbane Heat की बात करें 4 मैच खेला और 3 मैच हार गए, बस एक मैच जीता। और दोस्तों ये जो चारों मैच खेले किससे खेले, Perth Scorchers से खेले। मतलब जो Brisbane Heat की टीम है ना यहाँ पर्थ के घर में पर्थ के सामने इनकी हालत खराब होती है, मतलब 4 में से बस एक मैच जीता, 3 हार गए। तो इनको तो बड़ा मुश्किल होगा मतलब यहाँ पे सामना करना पर्थ के सामने, क्योंकि अभी तक उनके घर में तो अच्छे से परफॉर्मेंस करना पाए Brisbane Heat वाले। लेकिन वो कहते हैं ना जो आंकड़े होते हैं टूट जाते हैं नए रिकॉर्ड से बनने के लिए। तो भाई लोग आज के मैच में क्या होगा, चलो अब हम ना जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Perth Scorchers की। अगर हम यहाँ पे इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो I think lens Morris की जगह पे पीटर हर्जोग्लू आपको खेलते नजर आ सकते हैं, क्योंकि लेंस मॉरिस तो इंडिया आ गए, बाकी की जो टीम है I think same रहने वाली है। अगर हम यहाँ पे इनकी बल्लेबाजी की बात करें तो कैमरून बेनक्रॉफ्ट और स्टीव स्कैंजी ये दोनों ओपन करने आते हैं। तो ये दोनों कभी अच्छी शुरुआत करते हैं, कभी अच्छी शुरुआत नहीं करते, मतलब ठीक ठाक एवरेज बल्लेबाजी करी, बहुत ज्यादा खराब नहीं करी है, लेकिन वही है ना लगातार सभी मैचों में बढ़िया शुरुआत नहीं कर पाए। तो यहाँ पे कोई फर्क इनको पड़ा नहीं, क्योंकि उसके बाद एरोन हार्डी और जॉश इंग्लिस आते हैं, जबरदस्त खूंटा गाड़ देते हैं, मतलब आउट भी नहीं होते और तेजी के साथ रन भी बनाते रहते हैं। और जो बची कुची कसर होती कप्तान एस्टन टर्नर आते हैं, मार मार के सामने वाली टीम को ना भरता बना देते हैं। तो जो इनकी भाई साहब मिडिल ऑर्डर की बल्लेबाजी है ना काफी ज्यादा कमाल की। बाकी हम यहाँ पे गेंदबाजी की बात करते हैं, एंड्रू टाई लगातार सभी मैचों में जबरदस्त गेंदबाजी करें, विकेट निकाल रहे हैं। और अगर हम यहाँ पे बात करें जैसन बेरेंडॉर्फ की तो न्यू बॉल से बड़ी अच्छी गेंदबाजी करते हैं, मिडिल ओवर में बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। डेविड पियान की बात करें तो डेविड पियान भी पिछले दो तीन मैचों से खेलने बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। और पीटर हर्जोग्लू भी किफायती भी रहते हैं और विकेट भी निकालते रहते हैं। अगर हम यहाँ पे Perth Scorchers की बात करें, चाहे बल्लेबाजी की बात कर लो या गेंदबाजी की बात कर लो या जो इनके ऑलराउंडर्स हैं, सभी कमाल की परफॉर्मेंस करें, तभी ये ना लगातार बैक टू बैक मैचेस जीते हैं। दोस्तों Brisbane Heat की बात करें तो Brisbane Heat की जो आधी टीम है वो तो इंडिया चली गई, लेकिन पिछला मैच जो खेला अपने यंग प्लेयर्स के साथ खेला और यंग प्लेयर ने जिस तरह से परफॉर्मेंस करी, मैचेस जीते ना, इन्होंने कमाल ही कर दिया। अगर हम यहाँ पे इनकी बल्लेबाजी की बात करें तो ये कह रहे हैं हम यंग हैं लेकिन किसी से कम नहीं है। पिछले मैच में सैम हैजर्ड ने काफी अच्छी शुरुआत दिलाई, हालांकि बड़ी पारी ना खेल पाए। बाकी अगर हम यहाँ पे जोश ब्राउन की बात करें तो जब से ये लड़का आया है ना जोश भर के रखा, क्योंकि बड़ी ताबड़तोड़ शुरुआत करता, बस मारता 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 ही रहता है। नाथन मैक्सवीनी की बात करें तो ये भी काफी ज्यादा जबरदस्त बल्लेबाज है, बढ़िया बल्लेबाजी कर रहा है। सैम हैंड की बात करें तो किसी मैच में चलते किसी मैच पे ना चलते, लेकिन जेमी पैसन की बात करें जिस तरह से पांचवें छठवें नंबर पे आते हैं और लगातार अपनी टीम को संभाल के रखा है, मतलब एक आधा दो मैच हटा दिया जाए तो सभी मैचों में जेमी पैसन ने संभाला। बाकी इनकी भी जो बल्लेबाजी है ना वो लंबी है, क्योंकि माइकल नेसर और जेम्स बेजली भी जरूरत पड़ने पे बल्लेबाजी कर लेते थे। इनकी जो बल्लेबाजी है कह रहे हैं कि ठीक है हम मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन किसी से कम भी नहीं। बाकी गेंदबाजी की बात करें तो माइकल नेसर ने जिस तरह से गेंदबाजी करी, जिस तरह से एंड्रू टाई को सबसे ज़्यादा विकेट लेने के मामले में इस बारी पीछे छोड़ा है ना, वो तो कमाल ही कर दिया। बाकी जेम्स बेजली भी लगातार सभी मैचों में बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेट निकाल रहे हैं। और स्पेंसर जॉनसन की बात करें तो जब से ये लड़का आया ये तो कमाल की गेंदबाजी कर रहा है। और अगर हम यहाँ पे मैथ्यू कुन्हेमन की बात करें तो पिछले दो तीन मैचों से ना जबरदस्त गेंदबाजी कर रहा है, तो इनकी जो गेंदबाजी है ना वो भी अब बढ़िया नजर आ रही है और बल्लेबाजी भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रहे हैं। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच के यहाँ पे कंपेरिजन करें तो Perth Scorchers ने अपने लास्ट के सिक्स मैच में पांच मैच जीता, बस एक मैच हारा। तो भाई साहब ये होती है ना चैंपियन वाली परफॉर्मेंस। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 171 171 रनों का, जो कि बढ़िया होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 7.17। भाई लोग 7.17 जो गेंदबाजी एवरेज होता है ये जबरदस्त नहीं होता, तो फिर क्या होता है, खतरनाक होता है यार। तभी तो लगातार Perth Scorchers मैच पे मैच जीते जा रहा है। मैं दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें Brisbane Heat की, तो ये कह रहे हैं हम किसी से कम है कि हमने भी अपने लास्ट के सिक्स मैच में पांच मैच जीता, बस एक मैच हारा। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 165, एक सौ पैंसठ रनों का, जो कि अच्छा होता है लेकिन जबरदस्त ना कह सकते हैं। गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो eight point three two, eight point three two थोड़ा सा महंगा होता है, लेकिन इसके साथ साथ ना ये विकेट निकालते रहते हैं, तभी इन्होंने लास्ट के सिक्स मैच में पांच मैच जीता, बस एक मैच हारा। अगर कंपेरिजन करें तो रिजल्ट में दोनों टीमें बिल्कुल एक जैसी नजर आ रही हैं। बल्लेबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं जो मामला है वो तो बराबरी का नजर आ रहा है, लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे जो Perth Scorchers की टीम है ना वो Brisbane Heat से बेहतर नजर आ रही है। तो भाई लोग और भाई लोग अगर हम इन दोनों टीमों के चेज और डिफेंड की बात करें, एक दूसरे के सामने कौन चेज करने में बेहतर है, कौन डिफेंड करने में बेहतर है, तो Perth Scorchers को नौ मैच में चेज करने का मौका मिला, Brisbane Heat के सामने छह में कर लिया, तीन में ना कर पाए, मतलब जबरदस्त तरीके से चेज करता है Perth Scorchers Brisbane Heat के सामने। और Brisbane Heat को ग्यारह मैच में चेज करने का मौका मिला, चार मैच में कर लिया, सात मैच में ना कर पाई। यानी जो Brisbane Heat की टीम है ना फिसड्डी साबित होती है चेज करने में किसके, Perth Scorchers के सामने। Perth Scorchers ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया Brisbane Heat के सामने एक सौ इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर रन, और Brisbane Heat ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया Perth Scorchers के सामने एक सौ तिहत्तर, एक सौ तिहत्तर रन। डिफेंड की बात करें तो Perth Scorchers को ग्यारह मैच में डिफेंड करने का मौका मिला, सात मैच में कर लिया, चार मैच में ना कर पाए। यानी जो पर्थ की टीम है Brisbane Heat के सामने जबरदस्त तरीके से डिफेंड भी करती है। और Brisbane Heat की बात करें तो इनको नौ मैच में डिफेंड करने का मौका मिला, बस तीन में कर लिया, चार में ना कर पाए। यानी जो Brisbane Heat की टीम होती है ना Perth Scorchers के सामने सही तरीके से डिफेंड भी ना कर पाती। Perth Scorchers ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया Brisbane Heat के सामने एक सौ उनचास रन, और Brisbane Heat ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया Perth Scorchers के सामने एक सौ सड़सठ, एक सौ सड़सठ रन। तो भाई लोग जो बिग बैश लीग 2022 एंड 23 का Final Match है पर्थ वर्सेस ब्रिस्बेन के बीच में खेला जाएगा, इसकी हमने सारी एनालिसिस कर ली ना। अभी वो जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, कौन सी टीम बनेगी BBL 2022 एंड 23 की चैंपियन। चलो वो अब हम जानते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूँ और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता हूँ और आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ, तो अपने भाई का सपोर्ट आपको ही करना पड़ेगा, कोई बाहर से थोड़ी ना आएगा। और करना क्या, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, जो मैच है ना वो 65 एंड 35 का, 65 Perth Scorchers and 35 Brisbane Heat. तो अगर आप यहाँ पे चाहे जो मजबूत टीम है Perth Scorchers उसके साथ जा सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये जो मैच है ना Brisbane Heat अपने नाम पे कर सकता है। देखो भाई लोग इसमें रिस्क है, अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना Brisbane Heat अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction है ना वो आपको मेरे Telegram पे मिलेगी, और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो काफ़ी मजे में, काफ़ी फायदे में। तो आप पीछे क्यों भाई साहब, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पर ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.